आइए हम मिलकर बनाते हैं tasty gobi Manchurian. पहले गोभी को मीडियम साइज़ में कट कर लें और इसे उबलते हुए पानी में 1 से 2 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। हम इसमें नमक और आधा चम्मच हल्दी डालकर ही बॉईल करें। चलिए, हमारा गोभी बॉईल हो चुका है। अब इसे हम ठंडे होने के लिए रख दें। हमारा गोभी करीब 10 मिनट के बाद ठंडा हो चुका है। हम इसमें 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर, थोड़ी जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 चम्मच पेपर, 1 चम्मच मैदा, सब सारे चीज़ों को मिलाकर अच्छे से मिक्स कर दें। ये मिक्स कर कर हम इसे मैरिनेट करने के लिए छोड़ देते हैं। चलिए हमारी सामग्री देख लेते हैं क्या क्या मिक्स करने वाले हैं। हम मिक्स करने वाले हैं onion, capsicum, ginger garlic, green chilli और कोरिएंडर लीव्स। ये जब हम काट कर कहीं साइड में रख देंगे। चलिए हम अपना घोल तैयार करते हैं। इस घोल में हम मिक्स करेंगे कॉर्नफ्लावर, मैदा, पेपर, सॉल्ट, इसमें थोड़ी ऑयल मिक्स कर लेंगे, जिंजर डाल देंगे। चलिए हमारा तेल लगभग गर्म हो चुका है। अगर इसमें हम थोड़ी सी फूड कलर डाल दें तो स्वाद अच्छा होता है, कलर भी दिखने में अच्छा लगता है। चलिए इसमें हम लगता है हमने मिक्स नहीं किया, ऑयल मिक्स कर लेते हैं। पानी मिक्स कर कर अच्छे से गाढ़े घोल बनाएं। ये बैटर काफ़ी गाढ़ा होना चाहिए। अब गोभी को इस बैटर में डिप कर कर हम फ्राई करेंगे। आइए फ्राई करते हैं। ये हमने गोभी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। हमारा तेल मीडियम आंच पर है। अब हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चलिए हमारा गोभी डल गया है। इसे हम अब 3 से 4 मिनट के लिए तलेंगे। दोस्तों हमारा गोभी लाल होने लगा है। दोस्तों एक चीज़ याद रखें, अगर आपको नॉर्मल बनाना है तो एक बार फ्राई करें, अगर क्रिस्पी बनाना है तो हम इसे थोड़ा ठंडा कर कर दोबारा फ्राई करेंगे, क्योंकि हम क्रिस्पी बनाने वाले हैं। तो चलिए दोबारा फ्राई करते हैं। हमारा गोभी ठंडा हो चुका है, अब इसे हम दोबारा फ्राई करेंगे। दोस्तों इससे गोभी काफ़ी क्रिस्पी हो जाती है और खाने में स्वाद बढ़ जाता है।
लाल हो चुका है। और ध्यान रखें हम तेज फ्लेम्स में इसे फ्राई करेंगे। चलिए हमारा हो चुका है। अब सारे गोभी को बाहर निकाल लेते हैं। हमारी कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है, तेल काफ़ी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम जिंजर गार्लिक के जो चॉप्स काटे हुए थे उसे फ्राई करते हैं। थोड़ा वेट करते हैं लाल होने तक। देखिए इसमें थोड़ी थोड़ी रेडनेस आ चुकी है, ये लगभग फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें मिक्स करेंगे अपना चॉप किया हुआ ओनियन, चॉप किए हुए कैप्सिकम। थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लें। ध्यान रहे हम इसे ज़्यादा भूनेंगे नहीं, बस हम 1 से 2 मिनट ही इसे फ्राई करेंगे। करी लीव्स तो डाल ही दीजिए, स्वाद बढ़ जाता है। चलिए हम इसे मिक्स कर लेते हैं। और मसाले में हम चिकन मसाला डालते हैं, इससे स्वाद बढ़ सकता है। आप चाहे तो मीट मसाला, अगर आप वेजिटेरियन हैं तो कोई और मसाला डाल दें। इसमें डालते हैं हाफ चम्मच पेपर और अच्छे से मिक्स कर लें। चलिए इसमें हम डालते हैं सोया सॉस 1 चम्मच, 1 चम्मच विनीगर और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अगर आप चाहते हैं ये हमारा ग्रेवी का रंग थोड़ा अच्छा खिले, हम इसमें 1 चम्मच शुगर और स्वाद अनुसार नमक डाल दें। ध्यान रहे हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम पहले भी फ्राई करते समय यूज कर चुके थे। चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये हमारा बेस रेडी हो चुका है। अब इसमें टोमेटो सॉस डाल देते हैं। ये इसे आधे मिनट तक के लिए अच्छे से मिक्स कर लें। और हमें जब हम बनाएंगे ना तो ग्रेवी को गाढ़ा रहना चाहिए। तो इसमें क्या करेंगे, हम हाफ कप पानी में कॉर्नफ्लावर को मिक्स करके डाल देते हैं। चलिए अब हमने सारा गोभी डाल दिया है इसमें। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। करीब 2 मिनट तक पकाने के बाद अब कोरिएंडर लीव्स को डाल दें, थोड़ी सी अच्छे से मिक्स कर लें और ये हमारा लाजवाब gobi Manchurian बनकर लगभग तैयार हो चुका है। दोस्तों हम इसे बस 1 से 2 मिनट मिक्स करेंगे और ये लीजिए। साथियों हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपना प्यार देते रहें।